सोशल मीडिया पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई काम नहीं है, बस इधर से उधर कोई ना कोई खबर आती है और वो कॉपी पेस्ट करने लगते हैं। बिना ये जांच किए कि उसकी सत्यता क्या है, कोर्ट ने क्या आदेश जारी किया है, बस कुछ भी कहीं से भी कोई खबर मिली और उसको इधर से उधर कॉपी पेस्ट करने लगी। आज हाईकोर्ट से एक ऑर्डर आया है, उसको कई अभ्यर्थियों के द्वारा उनहत्तर हजार shikshak bharti से जोड़ करके कहा जा रहा है कि उनहत्तर हजार shikshak bharti में जो बीएड चयनित हुए थे उनको बाहर कर दिया जाएगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ऑर्डर जारी किया। इनको आप चंदा चोर या जो भी आप कहें कह सकते हैं, क्योंकि इनके पास और कोई काम नहीं है, सिर्फ ये इधर से उधर बस कुछ ना कुछ इनको मसाला मिल जाए और नेतागिरी करने का मौका मिल जाए, यही सब किया करते हैं। ऐसा ही मामला हुआ है। आज आप देखेंगे फेसबुक पे कई जगह चल रहा है कि उनहत्तर हजार shikshak bharti में चार साल से नौकरी कर रहे हुए बीएड हुए बाहर, हाईकोर्ट का आदेश जारी। जबकि हाईकोर्ट का जो आदेश आया है उसमें कहीं उनहत्तर हजार शब्द या उनहत्तर हजार shikshak bharti का जिक्र भी नहीं किया गया है। आपके सामने हाईकोर्ट का ऑर्डर है, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये ऑर्डर आया है ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस को, मतलब ऑर्डर रिजर्व कर लिया गया, बट पब्लिक डोमेन में, पब्लिक डोमेन में ये ऑर्डर आज आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, आज है तेरह तारीख। यहाँ पर ये जो ऑर्डर है इसको लेकर के हम पूरा आपको विस्तार से बताएंगे कि क्या-क्या मामला हुआ है, किस मुद्दे को लेकर के हाईकोर्ट में बहस हुई और ऑर्डर क्या निकल करके आया है। वीडियो को अंत तक देखिएगा। ऐसी ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। ये क्षेत्र, ये छात्र नेता जो हैं ये तक नहीं सोचते हैं कि उन परिवारों, उन घरों पर क्या बीते होगी, क्या बीतेगी कि कोई कैंडिडेट सिलेक्शन होने के बाद तीन चार साल नौकरी करने के बाद अगर कोई कह दे कि आप योग्य नहीं हैं। और इसमें गलती किसकी है? गलती एक तरीके से एनसीटी की है, गवर्नमेंट की है, जो इस तरीके के रूल्स बनाती है जिसको लेकर के मामला कोर्ट तक जाता है। देखिए, आपको पता होगा उत्तर प्रदेश में एक नियमावली है जिसके माध्यम से शिक्षकों की भर्ती और अर्हता को तय किया जाता है, उसको लेकर के ये आदेश आया है। और ये नियमावली है अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यानवे, उसको लेकर के यहाँ पर डिस्कशन हुआ है। देखिए, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, a notification was issued by NCTE on अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह, यानी अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह को जो नोटिस आता है जिसके तहत ये कहा जाता है कि BEd degree, BEd degree was included as an eligibility criteria for appointment of candidates of the post of assistant teacher in class one to five. तो यहां पर आप सबको पता होगा कि 28 जून 2018 का वो गजट, वो नोटिस जिसके माध्यम से बीएड अभ्यर्थियों को वन टू फाइव के लिए योग्य माना गया, और उसी के आधार पर क्या हुआ, उसी के आधार पर जो यूपी में शिक्षक नियमावली है उसमें संशोधन किया गया। आप देख पा रहे होंगे, इसके बाद आप पढ़ पा रहे होंगे यहाँ पर amendments in the statutory Rules were accordingly made in the state of UP, यानी उसी नोटिस के आधार पर उत्तर प्रदेश में भी शिक्षक नियमावली में चेंज किया गया और उसी के आधार पर बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक स्कूल में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए पात्र माना गया। अब यहाँ पर मुद्दा क्या होता है कि राजस्थान सरकार के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है जिसमें वन टू फाइव के लिए बीएड को पात्र नहीं माना जाता है। इसको लेकर के राजस्थान के कुछ अभ्यर्थी हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करते हैं और ये कहते हैं कि बीएड कैंडिडेट को भी मौका मिलना चाहिए। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पॉइंट नंबर तीन में मेंशन किया गया है, two fold disputes cropped up before the High Court of Rajasthan in the wake up of notification by NCTE issued on 28 June 2018। One set of petitioners against the grievance that the state ought to include, यानी बीएड को इंक्लूड किया जाए और कुछ लोग इस पक्ष में होते हैं कि बीएड को इंक्लूड ना किया जाए। इसको लेकर के बहस होती है और आपको पता होगा इसको लेकर के राजस्थान हाई कोर्ट एक आदेश जारी करता है और उसमें ये कहता है कि जो एनसीटीई का गजट है 28 जून 2018 का, उसको 25/11/2021 को वो क्वेस्ट कर दिया जाता है, यानी रद्द कर दिया जाता है। उसको आप इस पॉइंट में पढ़ पा रहे होंगे। 25/11/2021 को राजस्थान हाई कोर्ट एक ऑर्डर जारी करता है जिसमें वो 28/6/2018 के गैजेट को क्वेस्ट कर देता है। फिर ये मामला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, आप पढ़ पा रहे होंगे Devesh Sharma versus Union of India and others. ये मामला पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट, वहां से भी आ, सुप्रीम कोर्ट से भी सेम ऑर्डर, यानी उसी ऑर्डर को आगे कंटिन्यू किया जाता है, यानी एनसीटीई का जो 28 जून का गैजेट था उसको सही माना जाता है। इसको लेकर के आ, सुप्रीम कोर्ट ने भी 11 अगस्त 2023 को आ, आपको जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया था, नोटिस जारी कर दिया था, ऑर्डर जारी कर दिया था, जिसमें ये कहा गया था कि आ, जो बीएड कैंडिडेट हैं वो प्राथमिक shikshak bharti के पात्र नहीं हैं। तो यहाँ पर आप पूरे ऑर्डर में देखेंगे कहीं भी उनहत्तर हजार shikshak bharti का जिक्र नहीं है, लेकिन ये नेता लोग क्या हैं, कुछ भी लिखते रहते हैं, इधर उधर कॉपी पेस्ट करते रहते हैं। असल बात यह है कि इनको ऑर्डर पढ़ना और ऑर्डर समझना तक नहीं आता है, बस नेता नगरी के चक्कर में कुछ भी लिख देते हैं। इसके बाद पता होगा जब 11 अगस्त को ऑर्डर आया था कि बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक के एलिजिबल नहीं है, उसके बाद लगभग चार नौ दो हज़ार तेईस को अगस्त को ऑर्डर आता है और चार नौ दो हज़ार तेईस को सभी राज्यों को एनसीटीई एक नोटिस जारी करके इन्फॉर्म करता है कि बीएड अभ्यर्थी पात्र नहीं है as per supreme court order. तो बस यही मुद्दा है। अब यहाँ पर ये जो ऑर्डर है लखनऊ से हाई कोर्ट का, उसमें बस ये कहा गया है कि यूपी की जो शिक्षक नियमावली है उन्नीस सौ इक्यानवे, उसमें भी इस प्रकार का संशोधन किया जाए। हाई कोर्ट ने बस ये आदेश दिया है, यानी आने वाली शिक्षक भर्ती में बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के योग्य नहीं होंगे, उसमें संशोधन करने के लिए ये आदेश दिया जाता है। इसका कोई भी संबंध अभी तक उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से नहीं है, इस ऑर्डर का संबंध नहीं है। इसमें सिर्फ यही कहा गया है उत्तर प्रदेश सरकार से कि वो अपना जो उनका शिक्षक नियमावली है उन्नीस सौ इक्यानवे, उसमें ये संशोधन करें, बस इतना कहा गया है। जिस तरीके से आ, जिस तरीके से 28 जून के ऑर्डर आने के बाद, 28 जून की जो नोटिस थी उसके आने के बाद यूपी सरकार ने अपनी नियमावली में संशोधन किया था और बीएड कैंडिडेट को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के पात्र माना था। ठीक उसी प्रकार से अब जब आ, सुप्रीम कोर्ट ने और एनसीटी ने आदेश दे दिया है कि बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक भर्ती के पात्र नहीं है, तो उत्तर प्रदेश सरकार अपनी नियमावली में संशोधन करे, बस इतना कहा जा रहा है। उम्मीद करते हैं आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कीजिएगा।